छाया मत छूना इस कविता में कवि अपने मन को संबोधित करते हुए कहता है कि हे मन, अतीत की यादों को मत छूना, यानी जो भी यादें बीत चुकी हैं उन्हें कभी भी छूने की कोशिश मत करना, उन्हें याद करने की कोशिश मत करना, क्योंकि उन्हें याद करके अभी का जो जीवन है वह भी दुखी जीवन बन जाएगा और भविष्य भ्रामक कल्पनाओं में उलझ जाएगा। अतीत के प्रेम और प्रिय की रंग बिरंगी सुहावनी अनेक स्मृतियाँ होती हैं। जो जीवन हमारा व्यतीत हो चुका है उसमें हमारी पुरानी यादें होती हैं, काफ़ी रंग बिरंगी यादें होती हैं और इन यादों में बीते हुए क्षणों के चित्र उभर कर एक सुहावनी सुगंध हमारे मन में भर देते हैं। हमारा मन जो होता है उसमें पुरानी यादों की एक सुगंध और मादकता आ जाती है। अतः कवि कहता है कि प्रिय के तन की सुगंध की स्मृतियों में ही सारी रात बीत जाती है और जो प्रिय होता है उसके बालों में जो फूल लगे हैं, फूलों की याद चांदनी रात के समान मन रूपी आसमान पर छाई रहती है, यानी हमारा मन हमेशा अपने प्रिय की यादों में डूबा रहता है। और जो प्रिय के तन का स्पर्श था उसे भी भुलाया नहीं जा सकता है और वह बीता हुआ समय जो है हमारे बीते हुए क्षणों को जीवंत कर देता है, हमेशा हमें याद दिलाता रहता है। अतः कवि कहता है कि हे मन, अतीत की यादों को मत छूना, अदरवाइज क्या होगा कि वर्तमान और भविष्य दोनों दुखद बन जाएंगे, दोनों में दुख का आगमन होगा। वह कहता है कि छाया को छूने से, पुराने समय को याद करने से जीने का परिणाम अच्छा नहीं होता और हमेशा अतीत की यादें हमें दुखद रिजल्ट देती हैं, दुखद परिणाम देती हैं और पुराने दिनों के बीत जाने पर उन्हें याद करके हम केवल दुखी होते हैं और इसका हमारे वर्तमान जीवन पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए कवि कहता है कि छाया मत छूना। चांदनी रात को देख करके कवि को अपनी प्रियतमा के केश में जो गूंदे हुए फूल हैं उनकी याद आ जाती है, क्योंकि उन्हें चांदनी को देखकर अपने बीते हुए प्रेम के सुहावने दिनों की याद आती है। बीत गई यामिनी, इन शब्दों में पुरानी यादों में रात बीतने की जो पीड़ा व्यक्त हुई है, वहाँ पर कवि जो है इसके बारे में यह कहता है कि पुरानी यादों की स्मृतियों में पूरा ही जीवन समाप्त हो जाता है, लेकिन याद कभी भी नहीं जाती है, हमेशा मन में बनी रहती है। किंतु ऐसा होता है कि उसका हमारे वर्तमान जीवन पर कोई प्रभाव नहीं होता है, कुछ ठोस हम उससे प्राप्त नहीं कर सकते हैं यदि हम हमेशा पुरानी ही यादों में डूबे रहते हैं।
फिर वह कहता है कि यश है ना वैभव है, मान है ना सरमाया, जितना ही दौड़ा है तू उतना ही भरमाया। कवि यहाँ पर यह कहता है कि बीती सुखद और प्रेम की जो घड़ियाँ थी उनके पीछे भागने से हमें ना तो मान मिलेगा, ना यश मिलेगा, ना ऐश्वर्य मिलेगा, यानी कुछ भी हमें प्राप्त होने वाला नहीं है। इससे केवल हमें भ्रम होगा। किसी प्रकार की प्रभुता की छाया, प्रभुता की छाया यानी अधिकार पाने का विचार रखना भी एक धोखा है। हम अपने आप को धोखा दे रहे हैं। और हमेशा हमें यह याद रखना चाहिए कि हर चांदनी रात में एक काली रात भी छिपी हुई होती है, यानी कि हर सुख के साथ दुख जरूर आता है। अतीत को भूलकर वर्तमान जीवन का जो कटु सत्य है उसी को स्वीकार कर लेना चाहिए या उसी की पूजा करनी चाहिए। यहाँ पर कवि क्या किस पर ठोस प्रभाव डालता है कि हमें जो वर्तमान हमारा जीवन है उसी के आधार पर हमें जीवन को बिताना चाहिए, ना कि पीछे भागना। यानी पीछे किसके भागना? पुरानी यादों के। और यदि हम पुरानी यादों के पीछे रहते हैं तो दुखों को बुलावा देते हैं।